सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए हमारी लेटेस्ट video सबसे पहले देखने के लिए।
Hello friends, welcome to E N T Gurgaon dot com. मैं हूं doctor Manish Prakash, senior E N T consultant, mayomhospital Gurgaon से। आज मैं आप लोगों से बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम के बारे में बातचीत करूंगा, जिसे कहते हैं चक्कर। चक्कर यानी कि vertigo. Vertigo एक ऐसा सेंसेशन है जो हम सब लोगों ने कभी ना कभी एक्सपीरियंस ज़रूर किया होता है। जैसे कि कभी हम किसी बड़े झूले पे बैठ जाते हैं या हम कभी गोल गोल घूमते हैं तो हमें एहसास होता है कि चारों तरफ हमारी धरती घूम रही है या हमारा जो सर है वो घूम रहा है, और इस सेंसेशन को हम लोग चक्कर या vertigo का नाम देते हैं। अक्सर ये सेंसेशन एक इम्बैलेंस के फॉर्म में भी हो सकता है या अनस्टेडीनेस के फॉर्म में हो सकता है। जब patient चलने की कोशिश करता है तो पैर उसके सही जगह पड़ नहीं पाते और वो राइट या लेफ़्ट तरफ की ओर या आगे या पीछे की तरफ स्वे कर सकता है और गिर सकता है। इससे मिलते-जुलते और भी कुछ सेंसेशंस होते हैं जिसको हम लोग कहते हैं ब्लैकआउट। जैसे कि काफ़ी देर अगर हम खड़े रहते हैं या हमने बहुत देर तक पानी नहीं पिया हो या खाना नहीं खाया हो या हम तेज़ धूप में खड़े हों तो हमें हमें आंखों के सामने अंधेरा जैसा छा सकता है और हम ज़मीन पे गिर सकते हैं। और अगर हम सडनली काफ़ी देर तक बैठे हुए हों और अगर हम एकदम से उठ के चलने की कोशिश करें तो कुछ सेकंड्स के लिए हमारे आंखों के सामने अंधेरा आ सकता है। ये सेंसेशन ब्लैकआउट होता है या फिर प्री सिंकोपी सेंसेशन होता है। ये आमतौर पे चक्कर और इम्बैलेंस की जो प्रॉब्लम होती है उससे अलग होता है। और जब आप अपने डॉक्टर के पास जाएंगे और आपका डॉक्टर आपसे डिटेल में ये चीज़ें पूछेगा तो डॉक्टर इस चीज़ का अनुमान लगा लेते हैं कि ये सच में ये चक्कर की प्रॉब्लम या इम्बैलेंस की प्रॉब्लम है या फिर ये प्री सिंकोपी की प्रॉब्लम हो रही है या ब्लैकआउट की प्रॉब्लम हो रही है। ज़्यादातर पेशेंट्स कंफ्यूज रहते हैं कि चक्कर की प्रॉब्लम के लिए किसको दिखाएं, कौन से डॉक्टर के पास जाएं। अक्सर हम देखते हैं कि पेशेंट्स अपने प्राइमरी फिजिशियन जो उनको प्राइमरी केयर देते हैं उनके पास जाते हैं और कई बार अगर उनको वहाँ से सेटिस्फैक्ट्री उपाय नहीं मिल पाए तो फिर वो न्यूरोसर्जन के पास या फिर कार्डियोलॉजिस्ट के पास भी जाते हैं। ज़्यादातर केसेस में हम देखते हैं कि जो हमारा चक्कर की प्रॉब्लम होती है वो हमारे कान के अंदर जो बैलेंसिंग सिस्टम का यंत्र होता है वहाँ से शुरुआत हो रही होती है। इस तरह के प्रॉब्लम्स को हम लोग पेरिफेरल vertigo कहते हैं। कुछ केसेस में हम देखते हैं कि हमारे ब्रेन के अंदर जो मास्टर ऑर्गन होता है, जो सेरिबेलम होता है, वहाँ की प्रॉब्लम की वजह से भी चक्कर आ रहा होता है। इसको हम लोग सेंट्रल vertigo कहते हैं। ज़्यादातर patient 70 to 80 percent patients जो हॉस्पिटल और क्लिनिक में आते हैं उनको पेरिफेरल vertigo हो रहा होता है। कुछ पेशेंट्स जो सडनली अकस्मात तरीके से जिनकी खून की नली या नस फट जाती है और वो सडनली चक्कर की वजह से इमरजेंसी रूम में हॉस्पिटल के आते हैं, उनमें कुछ केसेस में हम देखते हैं कि सेंट्रल vertigo की प्रॉब्लम हो सकती है। तो इस चीज़ के लिए ज़रूरी है कि हम ये समझें कि हमारे बॉडी का बैलेंसिंग सिस्टम कैसे काम करता है। हमारे कान के अंदर बैलेंसिंग यंत्र होता है जो कि राइट तरफ और लेफ़्ट तरफ होता है और इसमें हमारे ग्रेविटी सेंसर्स होते हैं जिनको हम लोग ओटोलिथ्स कहते हैं और हमारे गायरोस्कोप्स होते हैं जिनको हम लोग सेमी सर्कुलर कैनाल्स कहते हैं। ये एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस में होने वाले सारे हेड मोशन को डिटेक्ट करते हैं और हमारे बैलेंसिंग सिस्टम का जो मेन मास्टर ऑर्गन होता है सेरिबेलम, उसको कम्युनिकेट करते हैं। ये हमारी आँखों के मूवमेंट को भी कंट्रोल करते हैं, हमारी गर्दन की मांसपेशियाँ, हमारी कमर की मांसपेशियों को भी सिग्नल भेजते हैं जो हमारे बॉडी का बैलेंस बना के रखते हैं। तो चक्कर की प्रॉब्लम का treatment क्या है? तो चक्कर की प्रॉब्लम के लिए आप लोग अपने ENT specialist जो न्यूरो ओटोलॉजी में स्पेशलाइज करते हैं उनके पास आप जाएं और वो आपकी चक्कर का समाधान आपको दे सकते हैं। जब भी हमारे क्लिनिक में कोई ऐसा patient आता है जो चक्कर और इम्बैलेंस की प्रॉब्लम से ग्रसित होता है तो पहले हम उसका एक डिटेल्ड ENT एग्जामिनेशन करते हैं जिसमें उसका हियरिंग टेस्ट, कान के पर्दों को, मिडिल ईयर का चेकअप करते हैं। साथ ही साथ हम देखते हैं कि कान में कोई सीटी जैसी आवाज़ तो नहीं आ रही है, सुनने की शक्ति कैसी है, इस चीज़ का चेकअप किया जाता है। इसके बाद हम एक एडवांस्ड वेस्टिबुलर टेस्टिंग करते हैं जिसको हम लोग VNG टेस्ट कहते हैं। इसमें एक स्पेशल IR कैमरा लगाया जाता है और आँखों के हमारे जो मूवमेंट्स होते हैं उनको हम चेक करते हैं अलग-अलग स्टिमुलेशन के द्वारा। ये स्टिमुलेशन जो होता है हमारे बैलेंसिंग सिस्टम के अलग-अलग सेंसर्स को स्टिमुलेट करता है और किस सेंसर में फॉल्ट है, किस वजह से चक्कर आ रहे हैं, इसका फॉल्ट फाइंडिंग हो सकता है। तो हमने जब फॉल्ट फाइंडिंग किया इन एडवांस टेस्टिंग के द्वारा तो फिर हमें एग्जैक्ट कारण पता लगता है कि ये चक्कर क्यों आ रहे हैं। अगर patient को बहुत तेज़ चक्कर आ रहे हो, उल्टियाँ हो रही हों, चलने फिरने में परेशानियाँ हो रही हों, तो कई बार हम उनको टेम्परेरी इलाज के लिए फ़र्स्ट एड मेडिसिन देते हैं चक्करों को दबाने के लिए। अक्सर इन दवाइयों में थोड़ा नींद का दवाई भी होती है जिससे patient सो जाए और कुछ घंटे जब patient बहुत परेशान है वो आसानी से निकल जाए। लेकिन कुछ समय के बाद इन दवाइयों को बंद कर देना चाहिए, क्योंकि अगर हम इन दवाइयों को बंद नहीं करेंगे तो चक्कर की प्रॉब्लम रूट कॉज से सॉल्व नहीं होगी, सिर्फ सिम्टोमेटिक दबाव या सिम्टोमेटिक सोल्यूशन ही उनका हो पाएगा। ऐसे स्थिति में थोड़े समय के बाद चक्कर फिर से बाहर निकल के आ जाते हैं और फिर patient को परेशान करने लगते हैं। ऐसे केस में patient क्रॉनिक vertigo से ग्रसित होने लगता है और इसके बहुत सारे बॉडी पे असर होते हैं, जैसे कि कॉन्फिडेंस में कमी हो जाना, अकेले जाने में डर लगना और अपने ड्राइविंग करना, सीढ़ियों से उतरना, इस तरह की कॉमन चीज़ों में भी patient को डर लगने लगता है। जब हम पता कर पाते हैं कि patient को क्या प्रॉब्लम है तो हम उसके लिए कुछ स्पेशल एक्सरसाइजेज़ या मैन्यूवर्स करते हैं जिससे हम बैलेंसिंग सिस्टम के सेंसर्स को वापस रीसेट कर सकें, जिससे कि वो पहले से अच्छा काम करने लगें। कुछ पेशेंट्स में हम दवाइयाँ भी देते हैं, जैसे कि उनका जो सिर में दर्द की प्रॉब्लम है या जो सूजन की प्रॉब्लम है जिसकी वजह से बैलेंसिंग सिस्टम के सेंसर्स काम नहीं कर रहे हैं, वो बेहतर काम कर सकें। इसके साथ साथ कुछ विटामिन्स जैसे कि magnesium supplements, vitamin D supplements, calcium के सप्लीमेंट्स और न्यूरोविटामिन्स भी दिए जाते हैं, जिससे कि हमारा ब्रेन का जो बैलेंसिंग सिस्टम होता है वो अच्छे से काम कर सके। तो ऐसे दोस्तों हम इस vertigo जैसी कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम को रूट कॉज एनालिसिस कर सकते हैं और फिर हम उसका सोल्यूशन पेशेंट्स में दे सकते हैं। इसके साथ साथ हम पेशेंट्स को कुछ होम केयर एक्सरसाइजेज भी देते हैं, जैसे हम बॉडी और माइंड को फिट रखने के लिए कुछ एक्सरसाइजेस करते हैं, ऐसे ही हमारे बैलेंसिंग सिस्टम को भी फिट रखने के लिए हम कुछ एक्सरसाइजेज रेकमेंड करते हैं और ये एक्सरसाइजेज अक्सर कस्टमाइज्ड होती हैं patient की प्रॉब्लम के लिए। तो हमारा स्पेशल ऐप है जिसमें हम patient को एनरोल करते हैं और patient के लिए स्पेसिफिक एक्सरसाइजेज आती हैं जो patient को एक टाइम टेबल के हिसाब से करनी होती हैं। इस, इसको करने से हमारा बॉडी का बैलेंसिंग सिस्टम रीसेट हो जाता है और हम पहले से अपने एक्टिविटीज़ को ज़्यादा अच्छे से और ज़्यादा कॉन्फिडेंस के साथ कर सकते हैं। Thank you. Jin patients में सेंट्रल vertigo की आशंका होती है उन पेशेंट्स में हम एमआरआई करते हैं, जिससे कि हमें ब्रेन के अंदर सेरिबेलम एवं हमारे जो कान की नसें हैं, कॉक्लिया है, जहाँ वेस्टिबुलर सिस्टम है, इसको हम प्रॉपर तरीके से देख सकें और उनमें कोई रसौली बन रही हो या नस में कोई दबाव हो रहा हो या वहाँ के माइक्रो सर्कुलेशन में कोई कमी आ रही हो जिसकी वजह से हमारे सुनाई के सिस्टम पे और बैलेंसिंग सिस्टम पे फ़र्क पड़ रहा हो, इस बात को हम पकड़ सकते हैं। इसके साथ साथ कुछ एडवांस टेस्टिंग जैसे कि क्रेनियोकॉर्पोग्राफी जो हमारे बॉडी के रिफ्लेक्सेस को चेक करती है, जैसे कि हमारे बॉडी में कितना आगे हमें झुकते हैं या हम किसी चीज़ के लिए पीछे होते हैं तो हमें मांसपेशियों में कितना टेंशन रखना है जिससे हम बॉडी का बैलेंस बना सके, इस चीज़ को मॉनिटर किया जाता है। इसके साथ साथ जो हमारा क्रेनियोकॉर्पोग्राफी होता है, जो हमारे बॉडी में चाल है, हमारी जो गेट है, उसको मॉनिटर करता है। डायनेमिक विजुअल एक्विटी एक एडवांस टेस्टिंग होता है, जैसे कि हम किसी मूविंग एनवायरनमेंट में हैं तो हमारी आँखों की पुतली पे वो चीज़ फोकस में रहे, ब्लर नहीं हो जाए जब हम तेज़ी से चल रहे हैं या दौड़ रहे हैं, ये इस सिस्टम को चेक करता है।
ये सारे सिस्टम्स हमारे बॉडी के सेफ्टी सिस्टम्स होते हैं, जिससे कि हम कोई भी एक्टिविटी, चाहे चलने की, दौड़ने की, घूमने की, डांस करने की, इसको हम भली भांति कर सकें। अगर ये सेंसर्स में कोई कमी होती है तो ये एडवांस टेस्टिंग से हम इसको पकड़ लेते हैं और फिर करेक्टिव एक्सरसाइजेस के द्वारा इसको ठीक कर सकते हैं।